नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मल्होत्रा स्वागत करता हूं आपका Lal Kitab Astro Centre channel पर। दोस्तों, अनंत चतुर्दशी व्रत के महत्व का वर्णन अग्नि पुराण में मिलता है। हर साल ये त्योहार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन लोग व्रत रखते हैं और श्री हरि विष्णु जी की पूजा अर्चना करते हैं। इस बार ये त्योहार 9 सितंबर को मनाया जाएगा। इस दिन बाजू में अनंत बांधने की प्रथा है। कैसे वो किया जाता है वो सब कुछ मैं इस वीडियो में आपसे बात कर रहा हूं। इस दिन पर खास 3 विशेष योग भी बन रहे हैं, तो अगर आप इस दिन पर उपाय करेंगे, कोई कार्य के लिए अगर आप प्रयत्न करते हैं तो उसमें सिद्धि मिलने की गुंजाइश ज्यादा हो जाती है। पंचांग के मुताबिक देखें तो चतुर्दशी तिथि 8 सितंबर को सुबह 9:02 बजे से शुरू हो रही है और 9 सितंबर को शाम 6:07 तक चलेगी। शुभ मुहूर्त जो है वो 9 सितंबर को सुबह 6:24 से शाम 6:08 तक रहेगा, जिस दौरान आप पूजा कर सकते हैं। इस समय नहीं टाइम मिलता तो आप कहीं और किसी भी वक्त कोशिश करिए कि अनंत भगवान की, भगवान विष्णु की पूजा जरूर करें। इस साल अनंत चतुर्दशी के दिन रवि योग, सुकर्मा योग बन रहे हैं, तो ज्योतिष में इन योगों का बहुत महत्व है। बहुत डिटेल में बात नहीं करूंगा, लंबी हो जाती है वीडियो। बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि दिन अच्छा है, जरूर करें उपाय। मान्यता क्या है पहले वो जाननी बहुत जरूरी है। इस दिन अनंत भगवान की पूजा करके संकटों से रक्षा करने वाला अनंत सूत्र बांधा जाता है। मान्यता है कि जब पांडव जुए में अपना सारा राजपाट हारकर वन में कष्ट भोग रहे थे, तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें अनंत चतुर्दशी का व्रत करने की सलाह दी थी। धर्मराज युधिष्ठिर ने अपने भाइयों तथा द्रौपदी के साथ पूरे विधि विधान से ये व्रत किया और अनंत सूत्र धारण किया। अनंत चतुर्दशी व्रत के प्रभाव से पांडव संकटों से मुक्त हुए थे। मान्यता है कि ये 14 गांठ वाला पवित्र धागा भगवान विष्णु के बनाए 14 लोकों का प्रतीक होता है, जिसे बाजू में प्रसाद स्वरूप बांधने पर जीवन में किसी भी प्रकार का भय या बाधा आने का डर नहीं रह जाता। माना जाता है कि जो अनंत सूत्र बांधता है, भगवान विष्णु ऐसे साधक की हर प्रकार से रक्षा करते हैं। अब पूजा विधि क्या है? अनंत चतुर्दशी के दिन स्नान ध्यान करने के बाद भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा और अनंत चतुर्दशी की कथा का पाठ किया जाता है। कथा आपको बहुत आसानी से इंटरनेट पर मिल जाएगी। इसके साथ ही एक सूती धागे को कुमकुम, हल्दी और केसर से रंगने के बाद इसमें 14 पवित्र गांठें लगाकर अनंत तैयार किया जाता है। इसको पहले भगवान विष्णु के मंत्र अच्युताय नमः, अनंताय नमः, गोविंदाय नमः मंत्र को पढ़ते हुए उन्हें समर्पित किया जाता है और उसके बाद प्रसाद स्वरूप जो पुरुष हैं वो अपनी दाहिनी भुजा में और महिलाएं बाहिनी भुजा में इस अनंत सूत्र को धारण करती हैं। ये सभी बलाओं शत्रुओं से रक्षा करने वाला होता है। इसके कुछ नियम है दोस्तों, ये ध्यान रखना है आपको। <clears throat> <clears throat> अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु का प्रसाद माने जाने वाले अनंत सूत्र को धारण करने के बाद रात्रि के समय इसे उतारकर रख दिया जाता है और दूसरे दिन किसी पवित्र नदी या सरोवर में इसे विसर्जित कर दिया जाता है। यदि ये क्रिया उस दिन ना संभव हो पाती है तो उस व्यक्ति को उस अनंत को अगले 14 दिनों तक धारण करना पड़ता है। यदि 14 दिनों के बाद भी इस क्रिया को संपन्न नहीं कर पाता तो इसे पूरे वर्ष पहनना पड़ता है और अगली अनंत चतुर्दशी तक इसे बांधना पड़ता है। अब दोस्तों, अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा सबसे ज्यादा आपको फल देगी। गणपति विसर्जन का दिन भी होता है अनंत चतुर्दशी पे, तो अगर आप उस दिन कर सकते हैं, अगर आपने अब तक रखे हुए हैं गणपति जी तो आप उस दिन विसर्जन कर सकते हैं। अब कुछ 2-3 स्पेसिफिक उपाय बात कर रहा हूं आपसे जिससे अनंत चतुर्दशी के दिन का पूरा लाभ मिलेगा। सबसे पहले तो अगर कोई व्यक्ति बहुत समय से बीमार चल रहा है तो अनंत चतुर्दशी के दिन एक अनार ले लीजिए, उसके सिर से लगाकर भगवान विष्णु को चढ़ा दें। फिर इस अनार को आपको उसी दिन किसी गाय को खिलाना है। बीमारी से छुटकारा मिलने की जो पॉसिबिलिटी है वो बढ़ जाती है। अब बहुत सी मुसीबतें आपको रहती हैं, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा, नौकरी अच्छा नहीं चल रही, यानी किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई दुख आपके ऊपर चढ़ा हुआ है। तो अनंत चतुर्दशी के दिन एक उपाय जरूर आजमा के देखें। सिंपल उपाय है, आप ये उपाय करेंगे तो लाभ जरूर होगा। एक लड्डू ले लीजिए, उस लड्डू के अंदर बूंदी का लड्डू लेना है आपने, सिंपल लड्डू बहुत आसानी से मिल जाएगा। उसमें 14 लौंग लगानी है। लौंग बढ़िया क्वालिटी की, अच्छी फूल वाली देख के चुन के, भगवान को अगर आप कोई चीज समर्पित कर रहे हैं ना तो सबसे पहले आप उसको चुन के अच्छी क्वालिटी का लीजिए। 14 लौंग ले लीजिए। 14 लौंग लेकर एक बार ये भगवान विष्णु के सामने रख दीजिए अपनी पूजा के स्वरूप की, मैंने भगवान विष्णु, मेरा ये व्यापार नहीं चल रहा, नौकरी में दिक्कत है या कोई और परेशानी आ रही है, मुझे उससे किसी भी तरह से मुक्ति दिलाएं। ये करने के बाद आप इसे किसी भी पीपल के वृक्ष के नीचे रख दीजिए। बहुत से लोग इसको चौराहे पर छोड़ देते हैं, दोस्तों ऐसे मत करिए, प्रसाद होता है, प्रसाद की वेस्टेज होगी, आपका नुकसान हो जाएगा। तो इसको किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे छोड़ दीजिए। मकसद ये है उसको भी चींटियां खा लें, उससे नुकसान नहीं होगा। और अगर आप इसे चौराहे पे छोड़ देंगे तो दोस्तों नुकसान होने की पॉसिबिलिटी आपको बढ़ जाएगी, फायदा तो होगा नहीं। इसीलिए कहा जाता है उपाय किसी भी सही सही जगह से आपको मिले और सही समय पर किया जाए, सही तरीके से बताया जाए, तभी फायदा होता है। उल्टे सीधे उपाय तो आपको आजकल इंटरनेट पे जितने भी आप ले लीजिए, लेकिन उनसे कभी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। रीजन वही है कि वो उपाय सही से ना करवाए जाते हैं, ना बताए जाते हैं, ना सही समय पर किए जाते हैं।
आखिर में अगर कोई कोर्ट कचहरी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है या पारिवारिक विवाद है जिससे कोर्ट कचहरी चल रहा है, तो अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु को 14 जायफल चढ़ाएं। जायफल बहुत आसानी से पूजा की दुकानों पर आपको मिल जाते हैं। इसके बाद वो 14 जायफल पहले चढ़ाएं, उठाएं और उसके बाद उसको जल प्रवाह करना है। दोस्तों जल प्रवाह ही करना है, इसे कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। अगर आपके पास जल प्रवाह का अरेंजमेंट नहीं है तो फिर ये उपाय मत करिए, आगे वेट करिए, हम आगे किसी और वीडियो में जब उपाय शेयर करेंगे तब कर लीजिएगा। उपाय का फायदा होना चाहिए, सही समय पर अगर आप करेंगे तो फायदा ही होगा आपको। दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया, हम आपके लिए इतना बढ़िया बढ़िया कंटेंट ढूंढ कर ला रहे हैं, सब कुछ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर हमें भी मोटिवेशन नहीं मिलता। ये चैनल भी सब्सक्राइब करिए, एस्ट्रो गुरु विकास मल्होत्रा के नाम पे है, उसको भी सब्सक्राइब करिए। और अगर आप इंग्लिश वीडियोस देखते हैं तो उसके लिए अलग से एक चैनल बना रखा है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको अनंत चतुर्दशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान विष्णु आपके सभी विवाद, सभी अटके काम बनाएं। धन्यवाद दोस्तों। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।